Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आपको पता है Regulatory Body जो एग्जाम्स होती है उसमें काफ़ी अनसर्टनटी होती है। एक तो ये नहीं पता होता है हमें कि नोटिफिकेशन आने वाला है, आने वाला है तो कब आने वाला है, फिर उसकी डेट बुक होती है, फिर उसको दो तीन बार चेंज किया जाता है। और दिस टाइम इलेक्शन के वजह से और अनसर्टनटी ऐड हो गई है। तो आपको यहाँ पे पढ़ाई तो करनी ही पड़ेगी, लेकिन आपको खुद को शांत रखना पड़ेगा, पढ़ाई पे फोकस करना पड़ेगा, तभी आप ये एग्ज़ाम निकाल पाओगे। अदरवाइज़ यहाँ पे डिस्टर्ब होने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे आपकी पढ़ाई अफेक्ट होती है। मुझे जितना इन्फॉर्मेशन मिलता है मैं उतना आपको देने का ट्राई करता हूँ। तो चलिए यहाँ पे अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये आपको पता होगा, ये कल आया था, इसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया था आपको, ठीक है, आपने वो देखा भी होगा। Fresh date for submitting online application will be intimated in due course. उसके बाद मैंने एक महीने पहले नियर अबाउट ये भी वीडियो बनाया था कि इलेक्शन कमीशन के जो गाइडलाइंस होते हैं वो रिक्रूटमेंट रिलेटेड, वो स्टैट्यूटरी जो ऑर्गेनाइजेशन होती है या कॉन्स्टिट्यूशनल जो बॉडी होती है, जैसे यूपीएससी है, स्टेट पीसीएस है, या फिर स्टैट्यूटरी यानी कि आपको पता है RBI का एक्ट होता है, उसके बाद NABARD का एक्ट है, SEBI का एक्ट है, उनके लिए वो रूल जो होते हैं वो लागू नहीं होते हैं। स्टिल कभी-कभी ज़रूरत पड़ती है, जैसे इलेक्शन के लिए ऑफिसर्स की ज़रूरत पड़ती है, इसके लिए थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, लेकिन ये क्लियर कट है, इलेक्शन कमीशन के इस गाइडलाइंस में लिखा हुआ है, इससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन आज के डेट में अगर आप देखेंगे, देखो परसों एक एग्ज़ाम है, कोई जनरल इंश्योरेंस का एग्ज़ाम है, कल ही यूपीएससी का Indian Economic Service, Indian Statistical Service का रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आया है। काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स के, अभी यूपीपीसीएस का भी कोई एक, एक नोटिफिकेशन आया है, और एसएससी के काफ़ी सारे रिजल्ट्स भी आ रहे हैं, स्टेट पीसीएस के रिजल्ट आ रहे हैं। तो इसके वजह से क्या है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्लैरिटी नहीं हो रही है। लेकिन अभी हमें क्या करना है, जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास अवेलेबल है उसके बेसिस पे हमें हमारी पढ़ाई कंटिन्यू रखनी है। और ये यहाँ पे क्लियर है कि SEBI में आपको एटलीस्ट SEBI के लिए, RBI के लिए पता नहीं, क्योंकि RBI में जब नोटिफिकेशन आएगा उसके बेसिस पे कट ऑफ डेट डिसाइड होता है। एटलीस्ट SEBI में ये क्लैरिटी आपको हंड्रेड परसेंट है कि ये आपका एज कैलकुलेशन के लिए कट ऑफ जो डेट है वो होगा। इसके बेसिस पे अगर आप एलिजिबल है तो आपको पढ़ाई कंटिन्यू रखनी है। और ये जो इन्फॉर्मेशन थी मुझे पंद्रह बीस दिन पहले ही पता थी, और मैंने कुछ इंडिविजुअल लोगों को मैंने रिप्लाई किया था, कुछ लोगों ने वो सर्कुलेट किया मार्केट में, मैंने मेरे जो रेगुलर क्लासेस होते हैं हमारे एग्जाम के वहाँ पे भी बताया था। लेकिन मुझे लगा कि ये यूपीएससी के एग्जाम के दिन कैसे होगा, इसलिए मुझे थोड़ा डाउट लगा, इसलिए उस टाइम पे मैंने ये इन्फॉर्मेशन नहीं बताया। मैंने कहा कि चलो वेट करते हैं, पंद्रह बीस दिन का वेट करते हैं, उसके बाद जो नई इन्फॉर्मेशन आई उसमें देखते हैं कि इसका क्या है। और ये सारा टेंटेटिव है, आपको पता है ये टेंटेटिव है क्योंकि इलेक्शन है, उनके साइड से कुछ आ सकता है इंस्ट्रक्शन क्या करना है, तो इसलिए आज के डेट में जो यहाँ पे है टीसीएस के यहाँ पर, यानी कि आपका जो आईबीपीएस का स्केड्यूल होता है वहाँ पे जो कुछ भी बुकिंग है उसके हिसाब से ये है। 16 जून जो है, मैंने पिछले 2-3 वीडियो में भी ये डेट बताई थी, ये फेज़ वन का डेट है और फेज़ टू का जो डेट है वो फोर्टीन जुलाई है और RBI की कोई डेट नहीं, ये नियर अबाउट 2-3 वीक पहले ही उन्होंने ये डेट्स जो थी वो हटा दी थी, ठीक है। अभी यहाँ पे RBI के लिए कोई dates as as of now available नहीं है। इसके बेसिस पे अभी आपको जो कुछ भी कंक्लूजन आपकी साइड से आपको निकालना है वो आप निकाल सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको पढ़ाई करनी है। इतने सारे वीडियोस आपके लिए अवेलेबल हैं, आप यहाँ पे जाइए, इसी चैनल जो टारगेट RBI है वहाँ के प्लेलिस्ट में जाइए और ये सारा पढ़ाई आपको करना है। अगर आप देखो ये आप पे डिपेंड है, अगर आपको टाइम पास करना है तो आप टाइम पास कर सकते हैं, लेकिन आप दूसरे लोगों को कह नहीं सकते कि भाई आप, आप भी टाइम पास कीजिए, लोग तो पढ़ रहे हैं। मैं अभी आपको कुछ मैसेजेस Telegram पे चैनल पे डाल दूंगा, सर 3 रिवीजन हो गई, 4 हो गई, 5 रिवीजन हो गई, फिर मैं कह रहा हूँ कि भाई करते रहो, करते रहो, करते रहो, क्योंकि उसके अलावा हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। कितने भी बोर हो जाएंगे, हमें पढ़ाई करनी है, ठीक है। क्योंकि जो लोगों ने लास्ट टाइम मेरा सुना था, कंटिन्यूस पढ़ाई रखी थी और फिर बीच में आईएफएससी का नोटिफिकेशन आ गया, तो अभी वहाँ पे गए और उनकी अभी लाइफ सेट हो गई है, ठीक है। तो इसलिए, और उसका भी अभी नोटिफिकेशन आया है, उसके डेट के बारे में भी मुझे अभी कुछ पता नहीं है। ये दो एग्जाम्स है, SEBI का डेट मैंने आपको बता दिया, लेकिन याद रखना ये टेंटेटिव है और RBI का डेट्स अभी अवेलेबल यहाँ पर नहीं है। उन्होंने फिर वो कहेंगे कि चलो वेट करते हैं, आगे जाके बुक करेंगे, लेकिन नियर फ्यूचर में एग्जाम तो होने वाली है, तो आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। कुछ लोगों को जब नोटिफिकेशन नहीं है तब भी टाइम वेस्ट करना है और अभी भी टाइम वेस्ट करना है, तो ऐसे लोगों के पीछे आप मत जाइए, आप अपना रखिए, पढ़ाई करना है। देखो अभी हमारे यहाँ पे हम इतने लोग पढ़ाते हैं, यहाँ पे आपको कोई भी प्लेटफॉर्म पे आपको एक्स RBI ऑफिसर्स नहीं मिलेंगे। अगर आपको हमसे कोर्स लेना है, लेकिन कहीं से कोर्स लीजिए, मैं ऐसा कभी नहीं कहता कि भाई मेरा, आपने इतने वीडियो सुनोगे, मैं कभी नहीं कहता कि भाई मेरा कोर्स खरीदिए। आप जाइए, आपको जो फैकल्टी अच्छी लगती है, जिनका समझ में आता है। अभी ये वर्कशॉप है, फ्री वर्कशॉप है, ये फिफ्टींथ अप्रैल को है, शाम को 8 बजे है। उसमें प्रतीक सर और प्राची मैम जो है वो मोस्टली क्लास डिलीवर करेंगी और मैं भी वहाँ पे रहूँगा। आपकी कुछ क्वेरी है तो वहाँ पे एड्रेस करेंगे। और आपको कोई भी कोर्स लेना है, हमारा कोर्स लेना है तो यहाँ पे कॉल कीजिए, अदरवाइज मार्केट में बहुत सारे कोर्सेस हैं, आपको जो अच्छा लगता है वो आप लीजिए और जो आपके पास अवेलेबल टाइम है उसका अच्छे से यूटिलाइजेशन कीजिए। मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन थी मैंने बता दी है। आज शाम को आपको आकाश सर से भी यही इन्फॉर्मेशन मिलेगी और फिर आप अपना पढ़ाई कंटिन्यू रखिए, उसमें बिल्कुल भी ब्रेक नहीं आना चाहिए। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.